नमस्कार, मैं हूँ करिश्मा और BansalNews की खास पेशकश में आपका स्वागत है। आज सावन सोमवार है और उसके साथ ही आज सोमवती अमावस्या है। ये शुभ दिन माना जाता है। सोमवती अमावस्या के दिन कैसे शिव को प्रसन्न करें, क्या उपाय करें जिससे आपकी जिंदगी में खुशहाली बरसे और समृद्धि के रंग बरसे, इस खास पेशकश में हम इसी पर करेंगे चर्चा। भगवान शिव को समर्पित सावन महीने का हर सोमवार बहुत खास होता है, लेकिन आज का दिन यानी कि सावन का तीसरा सोमवार इस बार बेहद खास है, क्योंकि 20 साल बाद बना है एक अद्भुत संयोग और वो संयोग है सोमवती अमावस्या का, जिसकी वजह से सावन सोमवार का महत्व और बढ़ गया है। इस अमावस्या को हरियाली अमावस्या भी कहते हैं। इससे पहले 31 जुलाई 2000 में ऐसा संयोग बना था। सोमवती अमावस्या पर शिव जी के साथ देवी पार्वती, गणेश जी, कार्तिकेय और नंदी की विशेष पूजा की जाती है। सोमवती अमावस्या, सावन सोमवार और हरियाली अमावस्या के अद्भुत संयोग पर बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पंडित अरविंद तिवारी जी। सर, आपका बहुत स्वागत है।
BansalNews के सभी दर्शकों को पंडित अरविंद तिवारी का बहुत बहुत नमस्कार।
जी, तो चलिए शुरू करते हैं कि आज हम जिस पे चर्चा करने वाले हैं सोमवती अमावस्या के बारे में। आ, पंडित जी, सबसे पहले आपसे ये जानना चाहूंगी कि ये बहुत ही अद्भुत संयोग आज बनने जा रहा है सोमवती अमावस्या का। आज का दिन कितना खास है और क्या कितना आज महत्वपूर्ण रखता है आज का दिन, क्या कुछ आज के दिन करना चाहिए?
बहुत सुंदर आपने प्रश्न कहा किया। और देखिए, आज सोमवती अमावस्या, आ, सोमवती अमावस्या का जो मूल तात्पर्य होता है सोमवार के दिन आ, जब अमावस्या होती है, अर्थात सूर्य और चंद्रमा दोनों का मिलन होता है।
हम्म।
आ, दो अलग अलग प्रकार की शक्तियां हैं, जब आ, सोमवार के दिन मिलती हैं तो उसको सोमवती अमावस्या कहा जाता है।
जी।
जैसा कि शिव पुराण में इस बात का वर्णन है, आ, सोम सोम का मतलब होता है चंद्रमा, और चंद्रमा यानी चंद्रमा के वार के दिन यदि उमा, देखिए सोम का एक दूसरा तात्पर्य अमृत से भी होता है, तो आज के दिन ऐसा माना जाता है कि पृथ्वी पर सोम यानी अमृत का वास होता है और उमा का अर्थ होता है उसको ग्रहण करना। तो सोमवती अमावस्या के दिन यानी सोमवार के दिन जब सूर्य और चंद्रमा दोनों एक साथ आते हैं तो उसको हम सोमवती अमावस्या कहते हैं। दूसरा, श्रावण मास की जो अमावस्या होती है उसको जैसा हम सभी जानते हैं हरियाली अमावस्या भी कहा जाता है। हरियाली का मतलब हरि को प्रिय जो अमावस्या है उसको हम हरियाली कहते हैं, और हरियाली का दूसरा शाब्दिक तात्पर्य है कि जहाँ पूरे ब्रह्मांड में इस समय हरियाली यानी सब प्रकृति अपने ऊपर एक हरी रंग की चादर ओढ़े होती है, तो उसको हम हरियाली अमावस्या कहते हैं। आज का दिन अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। महत्वपूर्ण इस रूप में माना जाता है कि आज के दिन महिलाएँ अपने सुहाग यानी लंबे सुहाग की के लिए पूजा अर्चना करती हैं। वहीं पितृदोष की शांति के लिए आज का पर्व बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। और सबसे बड़ी बात, श्रावण मास में बड़ा दुर्लभ है, लगभग 20 साल के बाद इस प्रकार की अमावस्या सोमवार के दिन पड़ी है। तो आज का दिन पूरे दिन भर बहुत खास है, 24 घंटे बहुत खास है, क्योंकि मध्य रात्रि लगभग बारह बज के तीस मिनट तक अमावस्या का प्रभाव इस पृथ्वी पर बना रहेगा।
जी आ, पंडित जी ये बताएँ कि आज के दिन शिव जी को कैसे प्रसन्न करें, क्या कुछ विशेष फल और पूजा कैसे करनी चाहिए, ये बताएँ।
बहुत सुंदर आपका प्रश्न है। देखिए, आज श्रावण का सोमवार है, भगवान शिव को प्रसन्न करना है और भगवान शिव तो भोले भंडारी हैं और जिनको प्रसन्न करना बेहद आसान तरीका है। जैसा हमारे यहाँ ग्रंथों में लिखा हुआ है, भांग धतूरे के भोजन भस्मी में रमता, अर्थात भगवान शिव को औघड़दानी है, वो बिल्कुल बहुत आसान तरीके से प्रसन्न हो जाते हैं। भगवान शिव को प्रसन्न करने की बहुत सुंदर सुंदर सी एक बहुत सुंदर सी कथा है जो मैं अपने दर्शकों को बतलाना चाहूँगा। सभी जानते हैं कि एक, एक ब्राह्मण एक परिवार में एक बालक रहता था, थोड़ा सा दुर्बुद्धि था। आ, उसके माता-पिता ने उसको समझाया कि भाई आप भगवान शिव की पूजा अर्चना करेंगे तो लाभ मिलेगा। उन्होंने कहा क्या करें, के लिए कुछ भी कर दीजिए तो लाभ मिलेगा। तो उसने वो क्या करता था, देखिए ये कथा है, इसमें हमको सारांश समझने की आवश्यकता है। तो वो क्या करता था कि अपने रास्ते में कोई कंकड़ पत्थर होता था, भगवान शिव के मंदिर जाता और उनके प्रतिमा को एक कंकर उनके पास फेंक देता।
जी।
ये इस प्रकार से वो कई वर्षों तक करता रहा। एक दिन उसका स्वास्थ्य गड़बड़ रहा, वो भगवान शिव के मंदिर नियमित रूप से नहीं जा पाया। भगवान शिव पुरुष के वेश में उसके घर आए और पूछा कि आज तुम मंदिर नहीं गए, भगवान शिव को तुम पत्थर मार के आते हो, पत्थर चढ़ा के आते हो। तो उन्होंने कहा प्रभु आज मेरी तबीयत ठीक नहीं, ये पत्थर मैं यहीं से फेंक देता हूँ, आप उनको अर्पित कर दीजिएगा। तो भगवान शिव भोला भंडारी हैं, जिनकी पूजा में कोई नियम और किसी भी प्रकार की आ, आ, वो बने नहीं है कि आप किसी भी प्रकार से पूजा कर सकते हैं। देखिए आज के दिन भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए क्या करना चाहिए। प्रातःकाल इस समय चल रहा है, श्रावण का सोमवार है, तो आज के दिन आप सबसे पहले अपने घर में पंचोपचार की चीज़ें स्थापित कर लीजिए। पंचोपचार का मतलब होता है दूध, दही, घी, शहद और शक्कर। ये सारी चीज़ें आपके घर में बहुत आसानी से मिल जाएंगी। और आप क्या करें, बढ़िया सुंदर सा लकड़ी का पटा ले लें और उसके ऊपर एक सुंदर सी थाली ले लें और उसमें भगवान शिव जो कि लिंग के रूप में हो उनको आप वहाँ विराजमान करें। जिस प्रकार से जो भी हो, प्रतिमा हो कोई दिक्कत नहीं, प्रतिमा को रखें, परंतु एक बात का ध्यान अवश्य रखें, भगवान भोलेनाथ के सम्मुख हमेशा उनका वाहन यानी वृषभ बैठा होता है। तो भगवान शिव के वाहन वृषभ को भी साथ में बिठाएं, पंचोपचार से पूजा करें।
जी।
सबसे पहले दूध से पूजा करें, फिर उसके बाद दही से पूजा करें, उसके बाद घी से पूजा करें, तदुपरांत शहद और शक्कर से आप भगवान शिव की पूजा अर्चना करें। और इसके बाद आप शुद्धोदक स्नान, भगवान शिव को शुद्ध जल से आपको स्नान कराना चाहिए। शुद्ध जल से स्नान कराने के तदुपरांत देखिए आज के दिन बिल्व पत्र चढ़ाया जाता है। बिल्व पत्र तीन पत्तों का पत्र होता है जो कि भगवान शिव को बेहद पसंद है, तो आप उस बिल्व पत्र को चढ़ाएं। बिल्व पत्र को चढ़ाने का एक बहुत सुंदर सा मंत्र है, सभी दर्शकों को बतलाना चाहूँगा, बहुत आसान है।
जी।
मंत्र इस प्रकार से है: ओम त्रिगुणम त्रिगुणाकारम त्रिनेत्रम तीन जन्म पाप संघार्थम एक बिल्व पत्रम शिवर्पणम। तो इस प्रकार से भगवान शिव को बिल्व पत्र चढ़ाएं। उनको धतूरे का गटा भी आपको चढ़ाना चाहिए।
हम्म।
देखिए धतूरे का गटा अपने आप में भगवान शिव को बहुत पसंद है, उसको आप अवश्य चढ़ाएं। इसके बाद सफ़ेद आक या मदार के जो पुष्प होते हैं, आज चूंकि सोमवार है तो सफ़ेद आक के पुष्प भगवान शिव को अर्पित करने का दिन होता है। तदुपरांत आप ऋतुफल कोई भी आप चढ़ा दीजिए, केला चढ़ा दीजिए, सेब चढ़ा दीजिए, जो आपको आसानी से मिल पाए आज आप भगवान शिव को उसको चढ़ाइए।
जी।
और उसके उपरांत भगवान शिव की दिव्य आरती करिए। ओम जय शिव ओमकारा, भगवान शिव को प्रसन्न करिए।
हम्म।
और यदि आपको शिव तांडव स्तोत्र आता है तो तदुपरांत आप आरती करने के उपरांत आज भगवान शिव को शिव तांडव स्तोत्र का पाठ अवश्य करिए। इस प्रकार से यदि आप पूजा करते हैं, और एक चीज का और ध्यान रखें, यह पूजा सुबह भी करें और शाम को प्रदोष काल, जिस समय सूर्य अंदर बाहर होता है, अर्थात ना पूरी तरह से दिन होता है ना पूरी तरह से रात्रि होती है, तो प्रदोष काल में भी आप इस प्रकार से भगवान शिव की पूजा अर्चना करेंगे तो मुझे लगता है कि भगवान शिव की आज अनुकंपा आपको अवश्य प्राप्त होगी।
जी। जी बिल्कुल पंडित जी, और ये भी शिव पुराणों में कहा गया है कि शिव जी ही ऐसे भगवान हैं जिन्हें काफी सरलता से आप प्रसन्न कर सकते हैं। देवों के देव महादेव अगर वो प्रसन्न हो जाएं तो अपने भक्तों को मनचाहा फल जरूर देते हैं।
जय, बिल्कुल।
ये बताएं पंडित जी कि अब राशियों पर इसका क्या असर पड़ने वाला है। हम इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि एक अद्भुत संयोग है और कई सालों के बाद ये संयोग बना है। मैं चाहूंगी कि संक्षिप्त में आप राशियों के बारे में बताएं।
देखिए आज बहुत सुंदर सी बात है, आपने राशियों के बारे में पूछा तो आज के दिन एक बहुत सुंदर सा दिव्य संयोग भी बन रहा है। संयोग यह है कि आज पुनर्वसु नक्षत्र के बाद पुष्य नक्षत्र लगने वाला है, तो आज के दिन सोम पुष्य योग भी बना हुआ है। तो आज के दिन जितने भी हमारे बारह राशियों के जातक हैं उनके ऊपर इसका बड़ा दिव्य प्रभाव पड़ेगा। शुरुआत कर लेते हैं हम मेष राशि से। तो देखिए मेष राशि वाले जातकों के लिए दिन आज बहुत सामान्य है और बहुत बढ़िया दिन है। यदि आज के दिन वो भगवान शिव की पूजा अर्चना दूध के द्वारा किए गए अभिषेक से करेंगे तो मुझे लगता है उनके लिए आज का दिन काफ़ी बेहतर होने जा रहा है। बात करते हैं वृषभ राशि। देखिए, भगवान शिव के सामने बैल उनका वाहन बैठा होता है और वृषभ राशि भगवान शिव को बहुत प्रिय राशि होती है। तो वृषभ राशि वाले जातक आज क्या करें? आज भगवान शिव का दूध और दही दोनों से मिलाकर अभिषेक करें। आज के दिन वृषभ राशि वाले जातकों के लिए बहुत खास दिन है, बहुत शुभ दिन है। कुछ नया होने वाला है, कुछ लाभ होने की प्राप्ति है। तो वृषभ राशि वाले जातकों के लिए आज समय बहुत ही सुंदर है। बात करते हैं हम अगली राशि यानी मिथुन राशि की। तो आज मिथुन राशि वाले जातकों के लिए दिन भी बहुत खास है। कारण सबसे बड़ा, मिथुन राशि का जो स्वामी है बुध, वो आज मिथुन राशि में गोचर रथ है और आने वाले दिनों में अर्थात 18 सितंबर के बाद जब राहु का गोचर मिथुन राशि से दूर होगा तो मिथुन राशि वाले जातकों को लाभ की प्राप्ति होगी। लेकिन आज भगवान शिव को आप कैसे मनाएँ? आज के दिन आपको तीन पत्तों का जो बिल्व पत्र है वो कम से कम पाँच बार अवश्य चढ़ाना चाहिए। और मंत्र तो मैंने आपको बताया ही है, ओम त्रिगुणम त्रिगुणाकारम त्रिनेत्रम तीन जन्म पाप संघार्थम एक बिल्व पत्रम शिव अर्पणम। तो भगवान शिव को आज आप बिल्व पत्र चढ़ाएँ, भगवान शिव आपसे अवश्य प्रसन्न होंगे। बात करते हैं कर्क राशि की, तो आज चंद्रमा का गोचर थोड़ी देर में कर्क राशि में ही होने जा रहा है। तो कर्क राशि वाले जातकों के लिए तो बहुत सुंदर दिन है। सोम यानी कर्क राशि का जो स्वामी है चंद्रमा, आज उसका दिन है। तो आज के दिन आपको क्या करना चाहिए? भगवान शिव को आज आप थोड़ी सी भस्म अवश्य चढ़ाइए। भस्म चढ़ाएँगे तो भगवान शिव आपसे बेहद प्रसन्न होंगे। बात करते हैं अगली राशि यानी सिंह राशि की। तो आज सिंह राशि वाले जातकों के लिए दिन थोड़ा सा कमजोर है, चूँकि चंद्रमा थोड़ी देर में बारहवें भाव में, तो मानसिक रूप से अशांति का भाव आपके मन में उत्पन्न होगा, परेशानी आपके जीवन में रहेंगी और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आज थोड़ी सी खिन्नता मन में बनी रहेगी। तो आज इसको मिटाने के लिए क्या करें? आज भगवान शिव को आप दूध से अभिषेक करें, गंगा जल आप चढ़ाएँ और थोड़ा सा मिश्री का भोग लगाकर स्वयं भी उस मिश्री के भोग को आप स्वयं भी पान करेंगे तो मुझे लगता है आपको अवश्य लाभ होगा। बात करते हैं अगली राशि यानी कन्या राशि की। तो आज कन्या राशि वाले जातकों के लिए बहुत शुभ दिन है, क्योंकि आज चंद्रमा का गोचर आपकी राशि से एकादश भाव में होने जा रहा है। मन प्रसन्न रहेगा, माता पिता से सहयोग मिलेगा, शिक्षा और प्रतियोगिता के क्षेत्र में आज आपको सफलता अवश्य मिलेगी। लेकिन भगवान शिव को प्रसन्न करना है तो क्या करें? आज थोड़ा सा भाँग या बिल्वपत्र आप भगवान शिव को अर्पित करेंगे तो अवश्य लाभ होगा। अगली राशि की हम बात कर लेते हैं यानी तुला राशि की। तो देखिए, तुला राशि से आज चंद्रमा दशम भाव में है। तुला राशि वाले जातकों से भगवान शिव अवश्य प्रसन्न होते हैं। तो आज के दिन आप दूध या दही के साथ अभिषेक करेंगे तो भगवान शिव आपसे अवश्य प्रसन्न होंगे। अगली राशि यानी बात करते हैं वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि से आज चंद्रमा का जो गोचर है वो कहीं ना कहीं भाग्य स्थान में है। तो चंद्रमा का गोचर आपके लिए बहुत शुभ और लाभकारी है, मानसिक रूप से प्रसन्नता देगा, भाग्य में उन्नति देगा। आज के दिन आप क्या करें? आज के दिन आप एक ऋतुफल के रूप में गाजर या सेब का फल भगवान शिव को अर्पित करेंगे तो भगवान शिव अवश्य प्रसन्न होंगे।
बात करते हैं अगली राशि यानी धनु राशि की। तो देखिए धनु राशि वाले जातकों के लिए बढ़िया शुभ दिन है, क्योंकि गुरु का गोचर आपकी राशि में वक्री गति से हो रहा है। मन आपका प्रसन्न रहेगा, कामकाज में रुचि बढ़ेगी और आज के दिन भगवान शिव का आप घी और शहद के साथ यदि अभिषेक करते हैं तो आपको अवश्य लाभ मिलेगा। बात करते हैं अगली राशि यानी मकर राशि की। तो देखिए मकर राशि वाले जातकों को आज के दिन न केवल उनको भांग भगवान शिव को अर्पित करना चाहिए, बल्कि भगवान शिव को शहद से यदि आप अभिषेक करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको बहुत लाभ मिलने जा रहा है। बात करते हैं अगली राशि यानी कुंभ राशि की। तो देखिए कुंभ राशि वाले जातक कहीं ना कहीं शनि से परेशान हैं और तो क्या करें शनि से की परेशानी को दूर करने के लिए काले तिल को आप गंगा जल या सामान्य जल में मिलाकर भगवान शिव का आज अभिषेक करेंगे तो निसंदेह आपको लाभ की प्राप्ति होगी। अंतिम राशि यानी मीन राशि की आज हम बात कर लेते हैं। तो मीन राशि से चंद्रमा का गोचर आज पंचम भाव में है। कहीं ना कहीं पिता माता शिक्षा और प्रतियोगिता के क्षेत्र में आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। तो आप इसको पाने के लिए थोड़ा सा आज के दिन प्रयास भगवान शिव को मनाने के लिए करें, यानी आज आप शहद से भगवान शिव का अभिषेक करें और यदि संभव हो तो केसर मिश्रित दूध से भी आज भगवान शिव का आप अभिषेक कर सकते हैं, उससे भी कहीं ना कहीं आपको लाभ की प्राप्ति होगी।
जी। चलिए, तो राशियों के अनुसार हमने आपको बताया कि आज के दिन आप क्या करें क्या ना करें, लेकिन बहुत ज़रूरी है कि आज के दिन आप शिव जी को याद करें। इसके लिए ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है। अगर आप इतना कुछ नहीं कर सकते हैं तो ओम नमः शिवाय यही एक मंत्र है जो आप इसका जाप करें और शिव जी को प्रसन्न करें। पंडित जी, अब ये भी आज के दिन बहुत ज़्यादा महत्व रखता है कि पिंड दान आज के दिन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहता है और पितरों की शांति के लिए।
जी
तो ये दिन के बारे में बताएं कि कैसे हम पिंडदान कर सकते हैं और साथ ही कैसे हम उनकी शांति के लिए आज के दिन प्रार्थना कर सकते हैं।
देखिए बहुत सुंदर सी बात है। अमावस्या के का दिन हम ऐसा मानते हैं कि हमारे पूर्वजों को प्रसन्न करने का दिन होता है। देखिए बहुत सारे ऐसे लोग जिनकी कुंडली में पितृ दोष होता है, संतान दोष होता है, मातृ दोष होता है, बहुत प्रकार के दोष पाए जाते हैं। तो उन सारे दोषों का शमन आज के दिन किया जा सकता है। आपने पूछा पिंडदान कैसे करें, तो आज के दिन देखिए चावल और हमारे यहाँ जो जौ का आटा होता है उसको थोड़ा मिलाकर हम पिंड बनाते हैं। पिंड कैसे बना लें, हम 11, 21 या 51 पिंड बना लें और हमारे परिवार के जितने भी लोग हैं जो कि अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं, आपके घर में जो भी हैं, माता हैं, पिता हैं, दादा हैं, दादी हैं, बहन है, भाई है, जो भी आपके घर परिवार में जिनकी असामयिक मृत्यु हो गई है या जिनकी मृत्यु सामान्य तरीके से भी हुई है, तो उनको प्रसन्न करना है तो आप 11 पत्तल आप अवश्य बुला लें। और पिंडदान, देखिए हाथ में पिंड सपिंडन को आप अपने हाथ में रखिए, गोल उसको बना लेते हैं। मैंने जैसा बताया चावल और जौ के आटे को मिलाकर पिंड बनाया जाता है और एक एक पिंड को हाथ का जो अंगूठा होता है इसके सहारे, चूँकि ये आत्मा का प्रतीक होता है मानते हैं, और इस प्रकार से आप पिंड को डालते चले जाएं और नाम लेते चले जाएं जिसके नाम का आप पिंड डाल रहे हैं। 11 पत्तल रख लें, उस पर आप सपिंडन कर लें और फिर उसके बाद उन पिंडों की विधिवत रूप से पूजा अर्चना की जाती है। दूध, दही, घी, शहद और शक्कर के साथ पूजा करें। उन पे थोड़ा सा रोली और भोडर और गुलाल जो है उनके ऊपर लगाया जाता है और उसके बाद आप प्रार्थना करें अपने पितरों से, आ, हमारे उन्नति की प्रार्थना करें, उनकी आत्मा की शांति के लिए आप प्रार्थना करें। तदुपरांत उन सारे पिंडों को आप किसी पवित्र सरोवर या तालाब में या कोशिश करें आप उनको किसी कुएँ में आप उनका विसर्जन करें और इस प्रकार से आप पूजा अर्चना करेंगे तो लाभ होगा। एक चीज़ और मैं आपको बतलाना चाहूँगा, यदि आपके घर के आसपास कोई पीपल का पेड़ हो तो ये पिंडों की पूजा जो है आज के दिन पीपल के पेड़ के नीचे की जाती है। आज हरियाली अमावस्या है और भगवान शिव ने और बहुत सारी जगह ये लिखा गया है कि आज पीपल के पेड़ में, पीपल के पेड़ के की जो जड़ होती है उसमें भगवान विष्णु का निवास होता है, तने में भगवान शिव का निवास होता है और उसका जो अग्रभाग है उसमें ब्रह्मा जी का निवास होता है। तो आज पीपल के पेड़ के नीचे पूजा करें और कोशिश करें यदि आज एक पीपल का वृक्ष आप कहीं लगा सकें, क्योंकि आज हरियाली अमावस्या है, पेड़ लगाने का भी दिन हम आज के दिन को मानते हैं, तो आज के दिन आप हरियाली अमावस्या के दिन एक पीपल का पेड़ या तुलसी का पेड़ या कोशिश करें बिल्व पत्र का पेड़ यदि आप अपने घर के आसपास कहीं लगा सकें तो उससे भी पितृदोष की शांति होगी।
जी बिल्कुल पंडित जी, हरियाली अमावस्या यानी कि वृक्षों के संरक्षण का भी दिन है। मेरा अगला प्रश्न भी इसी से ही जुड़ा हुआ था, क्योंकि धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ये माना जाता है कि वृक्षों में भगवान निवास करते हैं, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आज के दिन हम वृक्षों की भी पूजा करें।
जी
इसके बारे में भी आप कुछ बताएँ और इसके साथ ही मैं चाहूँगी कि उन लोगों के बारे में जो इस वक्त अपने घरों पर नहीं हैं, बाहर हैं, ट्रैवल कर रहे हैं, उनके बारे में आप क्या कुछ उपाय आज के दिन बताना चाहेंगे?
बहुत सुंदर सी बात है। देखिए, वृक्षों के बारे में भगवान कृष्ण ने गीता में कहा है कि वृक्षों में अश्वत्थ हूँ यानी पीपल हूँ। पीपल के पेड़ की महत्ता बहुत बतलाई गई है और जैसा हम जानते हैं पीपल के पत्ते का आकार हृदय के आकार के समान होता है। तो आज के दिन यदि आप पीपल का वृक्ष कहीं पर भी लगा देते हैं, हरियाली अमावस्या के दिन आज लगाते हैं, तो ऐसा माना जाता है कि हमारे पूर्व जन्मों के जितने भी दोष होते हैं उन सारे दोषों का शमन होता है। पीपल के वृक्ष की बहुत महत्ता बतलाई गई है। तो आज के दिन पीपल के पेड़ की न केवल पूजा करें, अर्चना करें। आपने एक बहुत सुंदर सा प्रश्न पूछा है जो बहुत सारे लोग ट्रैवल कर रहे हैं, जो अपने घर पर नहीं हैं, कहीं पर भी हैं, किसी भी स्वरूप में हैं। देखिए, यदि आप यात्रा में हैं तो आप जहाँ से भी निकलें, किसी भी वृक्ष को देखते हुए निकलें तो उस वृक्ष को प्रणाम करके निकलें। और यदि आप कहीं नौकरी या व्यवसाय में हैं, घर से बहुत दूर हैं, कहीं पर भी आपको कोई भी वृक्ष आज मिल जाता है तो साध परिक्रमा उस वृक्ष की आप अवश्य करें। यदि वृक्ष की परिक्रमा करने का समय नहीं हो तो आप केवल उस वृक्ष को प्रणाम करके निकलें और कोशिश करें अपने जीवन में कि एक पीपल का पेड़ हमको अवश्य लगाना है, क्योंकि पीपल के पेड़ के नीचे जितने भी दिव्य लोग बैठे हैं उनको दिव्य ज्ञान की प्राप्ति हुई है। और पीपल का पेड़ पेड़ एकमात्र पेड़ होता है जो कि भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन आम जन को प्रदान करता है। तो आज के दिन पीपल के पेड़ की पूजा करना और तुलसी के पेड़ की पूजा करने का बड़ा महत्व है, क्योंकि तुलसी हम सभी जानते हैं कोरोना काल चल रहा है और थ्रोट इन्फेक्शन होते हैं और बहुत सारी चीज़ों की परेशानी होती है, तो तुलसी के पत्तों का सेवन किया जाता है और तुलसी का काढ़ा पीने की भी आज परंपरा है।
जी।
लेकिन आज के दिन हम पूजा करें, तुलसी के पत्ते जो ज़मीन पर गिर जाएं उनको हम ग्रहण करके दूसरे दिन उसका काढ़ा बनाकर पिएं, निसंदेह लाभ होगा।
चलिए, तो बिल्कुल जैसे कि आपने कहा कि कोविड का समय है, थोड़ी विशेष सावधानियां रखनी चाहिए, लेकिन महादेव को आज के दिन प्रसन्न करे, फल अवश्य मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया पंडित जी हमारे साथ जुड़ने के लिए।
नमस्कार।
तो इसी के साथ देखिए हमारे इस खास कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। जो उपाय पंडित जी ने आपको बताए हैं आप उसको करें और आज के दिन शिव जी को प्रसन्न करें। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।